प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्रिसमस पर घोषणा की थी कि 3 जनवरी से 15 से 18 साल की उम्र के बच्चों को कोरोना का टीका लगाया जाएगा। कुछ दिन पहले ही राष्ट्र के नाम एक संबोधन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह भी कहा था कि 10 जनवरी से हेल्थ केयर और फ्रंटलाइन वर्कर के लिए बूस्टर डोज शुरू की जाएगी। ये घोषणा तब हुई जब देश ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों को लेकर कमर कस रहा है। आपको बता दें कि 15 से 18 साल के बच्चों के लिए कोविन पर सुविधाओं के माध्यम से वॉक इन और ऑनलाइन पंजीकरण दोनों ही उपलब्ध कराए जाएंगे। कोविन रजिस्ट्रेशन 1 जनवरी से शुरू होंगे और साइट पर रजिस्ट्रेशन 3 जनवरी से शुरू होंगे। बच्चों को भारत बायोटेक की कोवैक्सीन का ही टीका लगाया जाएगा। साथ ही केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव की आज राज्यों के साथ बैठक भी होगी, जिसमें कई चीजों को लेकर घोषणा भी की जा सकती है। राज्यों को 15 से 18 उम्र के बच्चों के लिए अलग से टीकाकरण केंद्र भी स्थापित करने की सलाह दी गई है। ऐसे में सभी अन्य केंद्रों पर 15 से 18 साल के उम्र के बच्चों के लिए अलग-अलग टीकाकरण टीम और अलग कतार भी बनाई जाएगी। साथ ही राज्यों को अपने टीकाकरण कर्मचारियों और अधिकारियों को प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए भी कहा गया है कि जो बच्चों का टीका करेंगे। और ये भी बताया गया है कि कुछ राज्य 15 से 18 उम्र के बच्चों के टीकाकरण अभियान के लिए कैसे तैयार रहें। तो ऐसे में आपको बता देते हैं कि किस तरह से किस राज्य में तैयारी बच्चों के टीकाकरण को लेकर की जा रही है। दिल्ली में मौजूदा केंद्रों पर 15 से 18 उम्र के बच्चों के लिए टीकाकरण अभियान स्थापित होने की संभावना है। ऐसे में बच्चों को केवल कोवैक्सीन दिया जाएगा। सरकारी स्कूल और अस्पताल और निजी अस्पताल में बच्चों को टीका लगाने की सुविधा भी प्रदान की जाएगी। इस उम्र के अनुमानित 7 से 9 लाख बच्चे दिल्ली में रह रहे हैं। अगर महाराष्ट्र की बात की जाए तो वहां पर भी बच्चों में टीकाकरण के लिए पात्र लोगों के अंतिम आंकड़े का इंतजार अभी किया जा रहा है। साथ ही राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वे 5 के अनुसार लगभग 3.7% जनसंख्या 15 से 18 उम्र के बच्चों की है। वहीं केंद्र और राज्यों के साथ बैठक कर उन पात्र लाभार्थियों की संख्या के बारे में भी सूचित करेगा। डेटा प्राप्त करने के बाद स्वास्थ्य विभाग उपलब्ध वैक्सीन के स्टॉक की जांच करेगा और तय करेगा कि क्या वो केंद्र से वैक्सीन की खुराक की मांग करना चाहते हैं या नहीं। वहीं अगर तमिलनाडु की बात की जाए तो तमिलनाडु राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने रविवार यानी कि 26 दिसंबर से राज्य के स्वास्थ्य विभाग की घोषणा के बाद से ही 15 से 18 साल के उम्र के बच्चों के लिए टीकाकरण की तैयारियां शुरू कर दी हैं। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ने पहले ही मीडिया से बात करते हुए कहा था कि उन्होंने राज्य में 15 से 18 साल के उम्र के बच्चों के लिए तैंतीस दशमलव दो शून्य लाख बच्चों की पहचान की है। केंद्र सरकार द्वारा इस उम्र के बच्चों के लिए छात्रों को कोवैक्सीन अप्रूव टीका ही दिया जाएगा। इस उम्र के बच्चों के टीकाकरण की पहल 3 जनवरी से शुरू होगी। वहीं पश्चिम बंगाल सरकार को अभी उन दिशा निर्देशों को तय करना है जिसके तहत अस्पताल में इन बच्चों के टीकाकरण को शुरू कराया जाएगा। ऐसे में सूत्रों के अनुसार राज्य सरकार जल्द ही दिशा निर्देश लेकर भी आएगी और साथ ही बहुत ही अच्छी तरह से पूरी तैयारी के साथ 3 जनवरी से इस टीकाकरण को शुरू कर दिया जाएगा।